नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ मयंक शर्मा और Raksha Academy के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत अभिनंदन। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं, जैसा कि आपने थंबनेल में देख लिया होगा कि विराम चिन्हों के प्रश्नों के बारे में जो कि आपके विगत वर्षों में पूछे गए। 2015, 16, 17, 18, 19 हम इनके प्रश्न पत्रों में जो कि प्रश्न विराम चिन्ह से रिलेटेड हैं, उससे संबंधित है, उन सभी प्रश्नों को हल करने वाले हैं। जैसा कि मैंने बच्चों से कहा था, छात्रों से कहा था कि बेटा हमारा जैसे ही विराम चिन्ह का लेक्चर खत्म होगा, हमारे सारे विराम चिन्ह हमको भली भांति रूप में समझ में आएँगे, तो हम देखेंगे कि हमारे पुराने प्रश्न पत्रों में किस प्रकार के इसके प्रश्न बनकर निकले हैं, जिन्हें हमें हल करना है, जिन्हें हमें सॉल्व करना है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे 2015 के प्रश्न पत्र से कि कौन-कौन से प्रश्न जो है वो आपके विराम चिन्ह से बने हैं। तो चलिए जुड़े रहिए। यदि आपको पसंद आई ये लेक्चर, ये सेशन, तो प्लीज लाइक जरूर कर दीजिएगा, दूसरों को शेयर कर दीजिएगा। यदि आप नए हैं तो सब्सक्राइब जब जरूर कर दीजिएगा, अवश्य कर दीजिएगा। तो बन, बिना देर करे हुए हम आगे बढ़ते हैं। दोस्तों सबसे पहले यदि हम प्रश्न की बात करें, 2015 की जैसी बात कर रहे हैं, तो इसमें हमें एक प्रश्न मिलता है, वो है थोड़ा सा आपको जो है ब्लर दिख सकता है, बट मैं यहां पर आपको पढ़कर बता दूंगा, आपको चीजें क्लियर हो जाएंगी। बेटा जैसे यहां पर लिखा हुआ है आपका, हिंदी में विराम चिन्हों के प्रयोग पर प्रयास डालिए। ठीक है, एक मिनट रुक जाइए। हाँ, हिंदी में विराम चिन्हों के प्रयोग पर प्रयास डालिए। ये प्रश्न आपसे ये पूछना चाह रहा है या इसका उद्देश्य ये है कि आप उसकी परिभाषा या उसके प्रयोग को बता सकें। तो मैंने आपको क्लास में क्या पढ़ाया था, मैंने ये पढ़ाया था कि जहां पर विराम का जो है वो विराम लिया जा रहा है, चाहे कम लिया जा रहा है या फिर ज्यादा लिया जा रहा है, विराम लिया जा रहा है, तो वहां पर आपके विराम चिन्हों का प्रयोग होता है। और कहां पर होता है, कहीं पर किसी वाक्य के विशिष्ट स्वभाव को दर्शाने के लिए भी हम वहां पर विराम चिन्हों का प्रयोग करते हैं। जैसे मैंने कहा तुम कहां जा रहे हो, तो हमने वहां पर क्वेश्चन मार्क लगा दिया, वाह क्या बात है, तो वहां पर हमने विस्मयादिबोधक चिन्ह लगा दिया। राम श्याम वहां से गुजर रहे हैं तो राम श्याम के बीच में हमने योजक चिन्ह लगा दिया। ठीक है, हम डिग्रियां लिख रहे हैं तो अर्ध विराम चिन्ह लगा दिया। तो यहां पर कर क्या रहे हैं विराम चिन्ह, यहां पर विराम चिन्ह उनकी विशिष्टता के विशिष्ट स्वभाव को या फिर कहीं पर रुकने की बात को लेकर वहां पर कर रहे हैं। अब आप कहेंगे सर हमें लिखना कैसे है, तो हम इसमें इस तरीके से प्रश्न जो है वो लिख सकते हैं। फटाफट मैं बता देता हूं।
जैसे हमसे पूछा गया है विराम चिन्ह, तो आप ये लिख सकते हैं वे, वे चिन्ह वे चिन्ह जिनके या जिनका प्रयोग किसी वाक्य में, किसी वाक्य में ठहराव एवं उस वाक्य के, उस वाक्य के विशिष्ट स्वभाव को, विशिष्ट स्वभाव को दर्शाने के लिए, दर्शाने के लिए किया जाता है, किया जाता है। अब कहेंगे एग्जाम्पल, तो एक उदाहरण देखेंगे। उदाहरण, वाह क्या दृश्य है। इस वाक्य में, इस वाक्य में विस्मयादि बोधक चिन्ह, बोधक चिन्ह का प्रयोग विस्मय रूपी भाव को दर्शाने के लिए किया जा रहा है। देखो बेटा, यहाँ पर हमने क्या क्या चीजें लिखी फिर से देखते हैं। जो भी चीज बता रहा हूँ मैं बिल्कुल आपके सामने ही बता। वे चिन्ह जिनका प्रयोग किसी वाक्य में ठहराव, ठहराव के लिए किया जा रहा है एवं उस वाक्य के विशिष्ट स्वभाव को दर्शाने के लिए किया जा रहा है। ये तो क्लियर हो गया, उदाहरण में बताया। तो जैसे वाह क्या दृश्य है, इसमें कौन सा चिन्ह प्रयोग में लाया गया है? विस्मयादि बोधक चिन्ह, जिसे इंग्लिश में कहते हैं एक्सक्लेमेशन साइन। ठीक है, इसका प्रयोग कहां किया गया है? इस वाक्य में विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग विस्मय रूपी भाव को दर्शाने के लिए किया जा रहा है। ये हमारे हो गया प्रश्न का आंसर। ठीक है, तो हो गया आपका हिंदी में विराम चिन्हों के प्रयोग पर प्रयास डालिए। आपने जो है वो वहाँ पर प्रयास डाल दिया है, तो यहाँ तक अब जो है वो कोई दिक्कत आपकी नहीं होनी चाहिए। और ये सब मैंने आपको क्लास में बता दिया है, समझा दिया। यदि आप नए हैं तो भी आपको यहाँ पर जब मैंने चीजें बताई हैं तो समझने में आसानी हो गई होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कहाँ पर क्या देखने को मिल रहा है। इसके अलावा हम्म एक प्रश्न और दे दिया गया है, उसकी बात कर लेते हैं।
हम्म, दिया है हिंदी में प्रयुक्त योजक, प्रश्नवाचक एवं विस्मयादि बोधक चिन्हों को दर्शाइए। क्या कहा है? सबसे पहले यहाँ पर कहा बेटा योजक, दूसरा इन्होंने कहा प्रश्नवाचक और तीसरा कहा विस्मयादि बोधक चिन्ह। योजक चिन्ह की बात करूँ तो योजक चिन्ह कौन सा होता है? ये छोटा सा जो लगता है वो योजक चिन्ह होता है। दर्शा दिया, जैसे माता पिता, एग्जाम्पल भी आपने बता दिया, जैसे माता पिता के बीच में योजक चिन्ह लगा हुआ है। दूसरा देखते हैं है प्रश्नवाचक, ये तो किसी को भी पता होगा कैसा है, ऐसा है। कहाँ पर यूज, यूज होता है? तो प्रश्न पूछने में होता है। जैसे तुम कहाँ जा रहे हो, क्या किया हमने? प्रश्न पूछा, तो हमने क्वेश्चन मार्क या प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग कर दिया। फिर है विस्मयादि बोधक चिन्ह, एक लाइन होती है नीचे एक बिंदी होती है, इसे विस्मयादि बोधक चिन्ह कहते हैं। अभी मैंने बताया था वाह, या दूसरा ले लेते हैं, बार बार वो नहीं लेंगे। जैसे लिखा है हाय उसकी टांग टूट गई, टांग टूट गई। अब हाय का मतलब है कि उसे दुख हुआ है, ठीक है, उसके अंदर करुणा पैदा हुई है, तो हाय उसकी टांग टूट गई मतलब दुख प्रकट करने वाला भाव यहाँ पर दर्शाया जा रहा है, बताया जा रहा है। तो ये चीज हमें क्लियर हो गई कि जो हमसे प्रश्न पूछा गया है वो कौन सा पूछा गया है आपसे, कि हिंदी में प्रयुक्त योजक, प्रश्नवाचक एवं विस्मयादि बोधक चिन्हों को दर्शा दीजिए, हमने दर्शा दिया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। और कोई प्रश्न यहाँ को लेकर नहीं है। ठीक है, ये क्वेश्चन जो पेपर है आप mppsc के उससे निकाल सकते हैं, वहाँ पर आपको चीजें मिल जाएँगी। mppsc की आप वेबसाइट पर जाओगे, ओल्ड क्वेश्चन पेपर डालोगे, वहाँ पर आपको सारे प्रश्न पत्र मिल जाएँगे। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखते हैं यहाँ पर कोई 2015 में और क्वेश्चन पूछा गया है, तो आप देखेंगे ये, आप देखेंगे सेकंड लास्ट क्वेश्चन भी आपको मिलता है। बेटा क्या कहा है, लाघव विराम के चिन्ह का प्रयोग क्यों करते हैं, उदाहरण के साथ स्पष्ट कीजिए। लाघव चिन्ह पहले देखते हैं होता क्या है, उसके बाद हम चीजों को समझते हैं। देखो क्या दिया है यहाँ पर, लाघव चिन्ह की बात की गई। लाघव चिन्ह होता क्या है? लाघव चिन्ह का मतलब होता है आपका साइन या मार्क ऑफ़ शॉर्ट फॉर्म, ठीक है, इंग्लिश में मार्क ऑफ़ शॉर्ट फॉर्म मतलब एक ऐसा चिन्ह जो किसी शब्द को लघु कर देता है उसे लाघव चिन्ह कहते हैं। वह चिन्ह जो किसी शब्द को लघु रूप में या शॉर्ट फॉर्म में ले आता है उसे हम लाघव चिन्ह कहते हैं। तो हम इसे लिख सकते हैं, किसी शब्द को लघु रूप में लिखने के लिए लाघव चिन्ह का प्रयोग, लाघव चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, अच्छी बात है, लाघव चिन्ह का प्रयोग हमने यहाँ पर कर दिया। अब आता है कि कौन लाघव चिन्ह का प्रयोग कैसे हो रहा है वो देखते हैं। जैसे जैसे मध्य प्रदेश, जैसे मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश का लघु रूप है जिसमें लाघव चिन्ह का प्रयोग किया गया है। बहुत आसान सा। यहाँ पर क्या लिखा, अब देखो बेटा आप क्या कहोगे, लाघव चिन्ह कौन सा है, ये वाला है लाघव चिन्ह। जैसे हम मध्य प्रदेश नहीं लिखते तो ये लिखा है मध्य प्रदेश का माँ और प्रा, बीच में हमने जो एक गोले लगा दिए हैं, ध्यान रखना ये फुल फिल नहीं होते, मतलब हम ये नहीं कहेंगे कि ये हम ऐसा लगाएँगे, ठीक है, ऐसा हम नहीं लगाते हैं, इसके बीच में एक हल्का सा गैप होता है, वही लाघव चिन्ह का रूप होता है। लेकिन इंग्लिश में देखेंगे तो इंग्लिश में ये पूरी की तरह भरे रहते हैं, एक डॉट की तरह होते हैं। तो हम हिंदी की बात कर रहे हैं या देवनागरी लिपि की बात कर रहे हैं तो उसमें इस तरीके से होगा। तो क्या लिख दिया हमने, किसी शब्द को लघु रूप में लिखने के लिए लाघव चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश का लघु रूप है जिसमें लाघव चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। यहाँ तक चीजें आपको जो है वो समझ में आ गई होंगी, क्लियर हो गया। अगले वाले प्रश्न पर चलते हैं, देखते रहते हैं कोई प्रश्न है तो आप कहेंगे कि यहाँ पर हमारी क्वेश्चन नहीं है। कौन कौन सा क्वेश्चन पूछा गया? पहला विराम चिन्ह को समझाने या उसके प्रयोग को स्पष्ट करना है। दूसरा योजक, प्रश्नवाचक और विस्मयादि बोधक चिन्ह को चिन्हांकित करना है, उन्हें का उन्हें अंकित करना है। और तीसरा हमने देखा लगाव चिन्ह का प्रयोग बताया गया कि कहाँ होता है, क्यों करते हैं, और उसका हमने उदाहरण के साथ स्पष्ट कर दिया। यहाँ तक 2015 के प्रश्नों पर हमने नजर डाल ली और वहाँ पर चीजों को समझ लिया। अब बात करते हैं अगले प्रश्न पत्र की, और वो है 2016। ठीक है, ये 2016 की बात करते हैं। ठीक है, अब 2016 में देख लेते हैं हम्म कोई प्रश्न मिल रहा है क्या? हम्म ये मिल गया आप ये देखने को मिल जाता है, ये लिखा है उद्धरण चिन्ह के रूपों को सोदाहरण लिखिए। उद्धरण चिन्ह के रूपों को सोदाहरण लिखिए। अब यहाँ पर बात की जा रही है उद्धरण चिन्ह की। सबसे पहले हम यहाँ पर समझ लेंगे कि उद्धरण चिन्ह है क्या, उसकी बात कर लेते हैं, ठीक है। उद्धरण चिन्ह को इंग्लिश में कहा जाता है इन्वर्टेड कॉमा। क्या कहा जाता है? इन्वर्टेड कॉमा। ये आपके होंगे उद्धरण चिन्ह। अब इन्होंने कहा कि उनके रूपों को सोदाहरण बताइए, ठीक है। अब इनके रूप जो है वो दो होते हैं बेटा, कौन-कौन से होते हैं? पहला होता है एक हरा उद्धरण चिन्ह और दूसरा होता है दोहरा उद्धरण चिन्ह, ठीक है। अब एक हरा को इंग्लिश में हम क्या कह देते हैं? कह देते हैं सिंगल इन्वर्टेड कॉमा, और दोहरा उद्धरण चिन्ह को कह देते हैं double inverted comma, SIC DIC, ठीक है। तो ये हो गया आपका। अब इन्हें उन्होंने कहा कि सोदाहरण बताइए। अब जैसे मान के चलते हैं एक हद उद्धरण चिन्ह का प्रयोग कहां होता है, तो मैंने बताया है कि उद्धरण चिन्ह का जो प्रयोग है वो किसी पुस्तक के नाम, किसी व्यक्ति के उपनाम के साथ में, या समाचार पत्र के नाम के नाम में, या फिर किसी भी शब्द की विशिष्टता में इसका प्रयोग किया जाता है। जैसे पुस्तक के नाम की बात करूं तो मेरे पास रामायण है। अब आप कहेंगे सर रामायण है, बहुत अच्छी बात है, तो रामायण क्या है? ये पुस्तक का नाम है, तो हम लगा देंगे सिंगल इन्वर्टेड कॉमा। और देखते हैं, जैसे मैं रोज दैनिक भास्कर पढ़ता हूं, मैं रोज दैनिक भास्कर पढ़ता हूं। आप कहेंगे सर आपने कहा था कि समाचार पत्र के नाम के साथ लगता है, बिल्कुल, तो यहां पर आप समाचार पत्र कौन सा है? दैनिक भास्कर। और देखते हैं, जैसे मैंने कहा मैंने सूर्यकांत त्रिपाठी निराला निराला की किताब पढ़ी। अब मैंने कहा था कि आपको किसी व्यक्ति के उपनाम में भी इन्वर्टेड कॉमा लगाना पड़ता है, तो बेटा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला पूरे में मत लगा देना, इनका उपनाम है निराला, तो निराला में लग जाएगा। और यदि मैंने कहा कि रावण के या रावण ने शिव से चंद्रहास तलवार मांगी, तलवार मांगी। अब आपको हम ऐसे शब्द की बात करें जो सबसे ज्यादा विशिष्ट है, तो आपने पूरे के पूरी लाइन में एक शब्द होगा चंद्रहास, जो आपके लिए नया होगा, तो हमने उसको विशिष्ट कर दिया, उसको प्रमुखता दे दी। तो हम किसी बुक के नाम पर या समाचार पत्र के नाम पर या किसी के उपनाम पर या हम किसी विशिष्ट नाम पर किसका प्रयोग करते हैं, सिंगल इन्वर्टेड कॉमा का प्रयोग करते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं दोहरा उद्धरण चिन्ह। तो दोहरा उद्धरण चिन्ह में क्या बताया कि दोहरे उद्धरण चिन्ह में हम डबल इन्वर्टेड कॉमा मतलब इस तरीके से प्रयोग करने वाले, और इसका प्रयोग होता है जब किसी भी प्रकार का स्टेटमेंट लिखा जा रहा है। जैसे तुलसीदास जी ने कहा, जी ने कहा पबजी खेलने से खेलने से मोक्ष की प्राप्ति होती है, मोक्ष की प्राप्ति होती है। ठीक है, एक मजाकिया सा हमने लिख लिया है। ठीक है, चीजें हमें याद होती है। जब हम बहुत बेतुकी सी सोच को लेकर जब हम किसी भी चीज को पढ़ते हैं तो हमें वो चीज लंबे टाइम तक याद होती है। तो बस वही कोशिश किया। क्या कहा तुलसीदास जी ने कहा, ठीक है। अब ये जो पबजी खेलने से मोक्ष की प्राप्ति होती है, वो ये वाक्य हमें बता रहा है कि किसने कहा है, ये तुलसीदास जी ने कहा है। तो हम क्या करेंगे, उस स्टेटमेंट में डबल इन्वर्टेड कॉमा से बंद कर देंगे, मतलब इस उद्धरण चिन्ह में डबल इन्वर्टेड कॉमा का प्रयोग होगा। तो दो प्र-, दो रूप होते हैं, पहला होता है एक हरा उद्धरण चिन्ह और दूसरा होता है दोहरा उद्धरण चिन्ह। ये दोनों जो है वो होते हैं। यहां तक क्लियर होगा। अब हमसे यहां पर पूछा गया है दोस्तों कि, आ, उद्धरण चिन्ह के रूपों को सोदाहरण बताइए। तो आप यहां पर ये लिख सकते हैं कि उद्धरण चिन्ह के मुख्यतः दो रूप होते हैं, होते हैं।
पहला एक हरा उद्धरण चिन्ह, इसका बेटा चिन्ह बनाना है आपको कैसा लगता है, तो कोष्टक में आप लगा देंगे छह और यहाँ पर नौ, एक हरा हो गया। उदाहरण हम लिख देंगे जैसे कि मैंने कल, मैंने कल रामायण पढ़ी, तो आपने यहाँ पर उसका उदाहरण भी दे दिया, ये दे दिया, रूपों को आपने बता दिया, ठीक है। दूसरा यहाँ पर आ जाएगा, वो आ जाएगा दोहरा उद्धरण चिन्ह, ठीक है। दोहरा में कैसे लगेगा, डबल सिक्स डबल नाइन, ठीक है। जैसे वो ही हमने कहा तुलसीदास जी वाला, वो लिख दीजिए और उस स्टेटमेंट को डबल इन्वर्टेड कॉमा में पैक कर दीजिए। इस तरीके से हो सकता है। आप एक एक लाइन और ऐड कर सकते हैं, जैसे आप यहाँ पर एक हरा उद्धरण चिन्ह में एक लाइन ऐड करके ये लिख सकते हैं कि एक हरा उद्धरण चिन्ह का प्रयोग, क्या लिखेंगे, एक हरा उद्धरण चिन्ह का प्रयोग पुस्तक के नाम, समाचार पत्र के नाम, किसी व्यक्ति के उपनाम एवं किसी शब्द को विशिष्ट करने के लिए होता है। दूसरे पॉइंट में क्या लिखेंगे, यहाँ पर दोहरे उद्धरण चिन्ह में, तो इसमें लिखेंगे दोहरे उद्धरण चिन्ह का प्रयोग किसी व्यक्ति के द्वारा ज्यों के त्यों या एज it is लिखे गए वाक्य में होता है, तो वहाँ पर जो है वो इसका प्रयोग हो जाएगा जब आप ज्यों का त्यों किसी का शब्द लिख रहे होते हैं। तो दोनों भी हो गया, आप एक एक लाइन और ऐड कर सकते हो, आप और अच्छी तरीके से समझा सकते हो। तो यहाँ पर हो गया आपका वो वाला प्रश्न। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर हमने समझ लिया उद्धरण चिन्ह के रूपों को सोदाहरण बताइए, एक हरा और दोहरा। और कोई प्रश्न यहाँ पर दिया है? नहीं, यहाँ पर नहीं, आगे मिल जाएगा। ये देखिए आगे मिल गया। बहुत आसान सा प्रश्न उन्होंने पूछा है, आप सभी लोगों से बन जाएगा, कोई बड़ी बात इसमें नहीं है। बेटा क्या लिखा है इसमें, प्रश्नवाचक वाक्य के विराम चिन्ह को अंकित कीजिए। बहुत आसान है, मतलब प्रश्नवाचक वाक्य की भी बात की है और उनने उसमें लगने वाले विराम चिन्ह की भी बात की है, तो बहुत आसान सा है। तो आप इसमें लिख सकते हैं कि प्रश्नवाचक वाक्य में, प्रश्नवाचक वाक्य में प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग होता है। प्रश्नवाचक चिन्ह कैसा होता है, ऐसा का प्रयोग होता है।
ठीक है, जैसे अब एग्जाम्पल भी देंगे हम, तो एग्जाम्पल में क्या देंगे, तो लिखेंगे कि तुम भोपाल कब जा रहे हो। ये क्या है बेटा, तो ये है एक प्रश्नवाचक वाक्य और लास्ट में आपने क्या किया, प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग कर दिया। तो यहाँ पर हमारा पूरा प्रश्न का आंसर हो गया। प्रश्नवाचक वाक्य में प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग होता है, जैसे तुम भोपाल कब जा रहे हो, तो वहाँ पर लास्ट में आपने क्वेश्चन मार्क का प्रयोग कर दिया, जिससे पता चल गया कि यहाँ पर ये प्रश्न है और प्रश्न में आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है। यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। चलिए, बहुत आसान सा प्रश्न था, प्रश्न था, इसलिए मैंने ज्यादा इसमें टाइम लगाया भी नहीं, आप सभी को ही पता होगा। इसके बाद यहाँ पर और कोई प्रश्न नहीं दिया गया। दो प्रश्न आपको देखने को मिलते हैं 2016 से, 2017 पर आ जाते हैं। देख लेते हैं कोई प्रश्न दिया है, स्रोत तद्भव अर्धवार्षिक। हम्म, अब इन्होंने कहा है कि हिंदी में मुख्य विराम चिन्ह कौन-कौन से हैं। अब आपको बताना है कि हिंदी में जो विराम चिन्ह है, जो मुख्य विराम चिन्ह है, वो कौन-कौन से हैं। में से मुख्य विराम चिन्ह में तेरह चिन्ह आते हैं, लेकिन उनके भी मुख्य विराम चिन्हों की बात करें तो पाँच विराम चिन्ह आते हैं जो और प्रमुख रूप से देखे जाते हैं। तो हम दोनों को देख लेंगे, या तो आप पूरे तेरह के तेरह भी लिख सकते हो या आप पाँच लिख सकते हो। ठीक है, यदि आप मुख्य विराम चिन्ह की यदि आप परिभाषा दे रहे हो, थोड़ा बहुत उसके बारे में बता रहे हो, तो मुझे ऐसा लगता है आपको पाँच लिखना चाहिए। यदि आप परिभाषा नहीं दे रहे हो तो आप तेरह के तेरह लिख सकते हैं। ठीक है, लेकिन मेरा जो है वो एक पर्सनली सजेशन है कि आप वहाँ पर उसके बारे में दो लाइनें लिखिए और उसके बाद पाँच लिख दीजिए, तो आपका काम हो जाएगा। चलिए बात करते हैं किस तरीके से। तो इसमें आप लिख सकते हैं मुख्य विराम चिन्ह, मुख्य विराम चिन्ह वे होते हैं जिनका प्रयोग, जिनका प्रयोग लेखों में अधिक से अधिक किया जाता है, अधिक से अधिक किया जाता है, किया जाता जाता है, जिनके नाम निम्नलिखित हैं, जिनके नाम निम्नलिखित। सबसे पहला जो कि विराम चिन्हों में सबसे ज़्यादा प्रमुख है बेटा वो कौन सा है? तो आप कहेंगे सर वो है पूर्ण विराम चिन्ह, पूर्ण विराम चिन्ह। दूसरा होगा अर्ध विराम चिन्ह, तीसरा होगा अल्प विराम चिन्ह, इसके बाद चौथा जो होगा वो होगा आपका विस्मयादि बोधक चिन्ह, और लास्ट में होगा प्रश्नवाचक चिन्ह। ठीक है, ये होगा। अब आप ये कह सकते हैं कि सर हमें सारे के सारे लिखने हैं, तो आप इसके अलावा भी उद्धरण चिन्ह लिख सकते हैं, योजक चिन्ह लिख सकते हैं, निर्देशक चिन्ह लिख सकते हैं, कोष्टक चिन्ह लिख सकते हैं, त्रुटिबोधक चिन्ह लिख सकते हैं, उसके बाद रेखांकन चिन्ह लिख सकते हैं, लाघव चिन्ह लिख सकते हैं और लोप चिन्ह लिख सकते हैं। तो यदि आप देखेंगे तो पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, तो थर्टीन पूरे के पूरे आप लिख सकते हैं। लेकिन मैंने फिर से बताया, मेरा पर्सनली सजेशन है, आप इन पांचों को लिखिए क्योंकि ये मुख्य के भी मुख्य हैं। ठीक है, प्रमुख मतलब मेन मुख्य ये होंगे, बाकी उसके बाद ये होंगे और उसके बाद गौण विराम चिन्ह आते हैं। तो इस तरीके से आप इसका प्रयोग कर सकते हैं और लिख सकते हैं। चलिए वापस आते हैं हमारे प्रश्न पर। तो हमने बता दिया हिंदी में मुख्य विराम चिन्ह कौन-कौन से हैं, उनके बारे में बता दिया। आगे देखते हैं और कोई प्रश्न मिल रहा है। हम्म, यहाँ पर मिल सकता है। यहाँ पर इन्होंने बताया है दोस्तों, और वो है आपका अर्ध विराम चिन्ह की बात की है। क्या कहा इन्होंने? अर्ध विराम चिन्ह को अंकित कीजिए। सीधी सी बात की है, अर्ध विराम चिन्ह को अंकित कीजिए। तो आइए अंकित करके देखते हैं एक बार कि किस तरीके से यहाँ पर अंकित किया जाता है। तो यहाँ पर उन्होंने कहा अर्ध विराम चिन्ह को अंकित कीजिए। मैंने कहा कि अर्ध विराम चिन्ह का जो प्रयोग है वो दो उपवाक्यों के बीच में होता है, ठीक है, लेकिन और के प्रयोग में होता है। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा कि मैं जा रहा था या मैं जा नहीं सकता, या और कुछ लेते हैं, <clears throat> मैं सुबह घर से निकला, घर से निकला और मोटरसाइकिल या बाइक लिख देते हैं, बाइक पंचर हो गई। क्या लिखा हमने यहाँ पर कि मैं सुबह घर से निकला और बाइक पंचर हो गई। तो मैंने कहा दो उपवाक्यों के बीच में लगता है, तो मैं सुबह घर से निकला ये एक उपवाक्य है और दूसरा बाइक पंचर हो गई ये उपवाक्य है। तो हम इनके बीच में और को हटाकर हम अर्ध विराम चिन्ह का प्रयोग कर सकते हैं। कैसे लिख सकते हैं? मैं सुबह घर से निकला, घर से निकला, फिर लगाया हमने अर्ध विराम चिन्ह और आगे लिखा बाइक पंचर हो गई। ये हमारा हो गया पूरा का पूरा वाक्य। बीच में हमने लगा दिया अर्ध विराम चिन्ह जो दो उपवाक्यों के बीच में और को लेकर लगता है, यहाँ पर हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो उन्होंने क्या कहा था, आपसे प्रयोग करने के लिए आपने प्रयोग कर दिया। आप कहेंगे सर और कोई एग्जाम्पल भी लिख सकते हैं, तो बिल्कुल लिख सकते हो। जैसे आप लिख सकते हो कि रमेश के पास बीएससी, ठीक है, बीएससी, एमएससी, पीएचडी की डिग्रियाँ हैं, डिग्रियाँ हैं। अब यहाँ पर हमने पढ़ा था हमारी क्लास में कि जहाँ पर दो से अधिक डिग्रियाँ होती हैं उनके बीच में अर्ध विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। तो बहुत सीधा सा है, बीएससी एमएससी डिग्रियाँ हैं लगा दो, एमएससी पीएचडी डिग्रियाँ हैं लगा दो। तो दो या दो से अधिक डिग्रियों के बीच में हम क्या लगाते हैं, वहाँ पर हम अर्ध विराम चिन्ह अर्थात सेमी कॉलन का प्रयोग करते हैं, जिसमें एक ऊपर बिंदी होती है और नीचे कॉमा होता है। बहुत आसान सा है, चीजें जो है वो क्लियर हो रही होंगी, ठीक है। और मैं बता रहा हूं जितना भी मैंने पढ़ा है बेटा सब उसी के अंदर है, वही का वही है और वैसा ही पूछा जा रहा है, ठीक है। वैसे यदि आप लोग, आप लोगों ने कोर्स नहीं लिया है तो बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा, मैं इसके जो विराम चिन्ह के सारे के सारे लेक्चर हैं वो free of cost Raksha academy के यूट्यूब चैनल पर डले हुए हैं। इसी में आप प्लेलिस्ट में जाएँगे हिंदी में आपको मिल जाएँगे। तो निश्चिंत मत होइए, मतलब आप जो है वो बिल्कुल चिंता मत कीजिए, निश्चिंत हो जाइए, आपको जो है वो यहाँ पर मिल जाएँगे। आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पर प्रश्न हो गया। वापस हम बात करते हैं अगले की, जो कि है आपका 2018 का। 2018 की बात करते हैं, कहाँ पर प्रश्न पूछा गया है देखते हैं। हाँ, ये आपको मिल जाएगा, हंस पद किसे कहते हैं। क्या बताया गया यहाँ पर, हंस पद किसे कहते हैं। हंस पद, हंस पद का एक और नाम मिलता है जिसे त्रुटिबोधक चिन्ह कहते हैं, कैरेट भी कहा जाता है इंग्लिश में, ठीक है। इस तरीके से कुछ लगता है। तो देखते हैं कहाँ पर इसको, इसे क्या कहते हैं और इसे कहाँ पर इसका प्रयोग किया जाता है। तो इसमें हम क्या लिख सकते हैं, देखिए कि वह चिन्ह जो, वह चिन्ह जो, वह चिन्ह जो वहाँ लगता है, वहाँ लगता है जहाँ, वह चिन्ह जो वहाँ लगता है जहाँ किसी वाक्य को लिखते समय, किसी वाक्य को लिखते समय कोई शब्द, कोई शब्द या वाक्यांश गलती से छूट गया हो, छूट गया हो, ठीक है, उसे त्रुटिबोधक या हंस पद चिन्ह कहते हैं, चिन्ह कहते हैं। यह किसी, या फिर सीधा एग्जाम्पल आप यहाँ पर लिख सकते हो, एग्जाम्पल जैसे स्वतंत्रता हमारा अधिकार है। आप कहेंगे सर आपने जन्म सिद्ध छोड़ दिया है, कोई दिक्कत नहीं, आप क्या करेंगे, नीचे लगाएँगे स्वतंत्रता हमारा जन्म सिद्ध, यहाँ पर ऊपर की तरफ नोक कीजिए और लिख दीजिएगा जन्म सिद्ध, वहाँ पर आपका हो जाएगा एग्जाम्पल सही। तो हमने उसके बारे में भी बता दिया, उसकी डेफिनेशन भी बता दी और हमने उसका एग्जाम्पल भी दे दिया, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्या कोई प्रश्न देखने को मिल रहा है। तो ये दिया गया है अपूर्ण विराम चिन्ह। ठीक है, क्या दिया गया है? अपूर्ण विराम चिन्ह को अंकित करते हुए दो उदाहरणों को स्पष्ट कीजिए। सबसे पहले तो बेटा ये समझिए कि अपूर्ण विराम चिन्ह है क्या। तो आप कहेंगे सर अपूर्ण विराम चिन्ह, तो मैंने पढ़ाया था एक आपको उपविराम चिन्ह। उपविराम चिन्ह को ही अपूर्ण विराम चिन्ह कहते हैं। ठीक है, ये कुछ इस तरीके से लगता है, इसे कॉलन कहा जाता है। क्या कहा जाता है बेटा? कॉलन कहा जाता है, इस तरीके से लगता है। तो इन्होंने क्या कहा है, एक बार फिर से देख लेते हैं। अपूर्ण विराम चिन्ह को अंकित करते हुए दो उदाहरणों को स्पष्ट कीजिए, उसके बारे में नहीं पूछा है, परेशान मत होइए, दो उदाहरण लिखिए, आपकी बात खत्म हो जाएगी और कोई दिक्कत नहीं। चलिए दो उदाहरण कैसे लिखेंगे, जैसे आपने पहला दिया या हमने दिया उपविराम चिन्ह के दो उदाहरण निम्नलिखित हैं, दे दिया निम्नलिखित हैं। पहला कि गदर एक प्रेम कथा, इसको समझते ही आप बता देंगे सर ये टाइटल है और ये सब टाइटल है, तो हम इसके बीच में लगा सकते हैं कॉलन। ठीक है, और किसी भी चीज के बारे में बताने के लिए जैसे मध्य प्रदेश भारत का या अतुल्य भारत का हृदय, ये इसका सब टाइटल भी हो गया और उसके बारे में हमने बता भी दिया, बीच में कॉलन लगा दिया, दो उदाहरण दे दिए, हमारा काम हो गया। तो शीर्षक और उपशीर्षक के बीच में भी कॉलन लगता है और किसी शब्द या किसी व्यक्ति के संक्षिप्त परिचय के बीच में भी आपका कॉलन का प्रयोग होता है। तो बहुत आसान सा है, इसमें परेशान भी आप नहीं होंगे, ऐसी मैं आपसे आशा करता हूं। तो यहां पर यह हो गया आपका अपूर्ण विराम चिन्ह को अंकित करते हुए दो उदाहरणों, दो उदाहरण द्वारा स्पष्ट कीजिए, कर दिया। अब इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न, सॉरी, अगला प्रश्न पत्र जो है 2019 का, 19 में हम देख लेते हैं क्या कहीं यहां से प्रश्न पूछे गए। तो आपको यहीं पर एक प्रश्न मिल गया बेटा, वो मिल गया योजक चिन्ह का प्रयोग क्यों होता है। तो दो शब्दों को जोड़ने के लिए, योजक मतलब जोड़ना, दो शब्दों को जोड़ने के लिए योजक चिन्ह का प्रयोग होता है। तो क्या लिखेंगे, लिखिए योजक चिन्ह।
इसमें लिखेंगे दो शब्दों को परस्पर जोड़ने के लिए, ठीक है। अब जब जोड़ने के लिए बनाएँगे तो बेटा वो क्या हो जाएगा, एक पेयर हो जाएगा या एक जोड़ा हो जाएगा। जोड़ने के लिए योजक चिन्ह का प्रयोग होता है, प्रयोग होता है। जैसे हमने लिखा माता पिता, तो यहाँ पर हमने शब्द को परस्पर जोड़ा है, अर्थात हमने यहाँ पर उसे जोड़े में रखा है, एक पेयर में रखा है। जैसे मैंने लिखा पल पल, इनको भी मैंने एक जोड़े में रखा है, तो इनके बीच में मैंने योजक चिन्ह का प्रयोग किया है। बहुत आसान सा है कि दो शब्दों को परस्पर जोड़ने के लिए। अब आप कहें सर संधि भी तो हो सकता है, लेकिन मैंने कोष्टक में इसलिए जोड़ा लिख दिया, मैंने पेयर लिख दिया। जोड़ा योजक चिन्ह का प्रयोग होता है, जोड़ने के लिए योजक चिन्ह का प्रयोग होता है। हमने एग्जाम्पल भी लिख दिए, इस तरीके से आप एग्जाम्पल से बता सकते हैं। इसके बाद हम चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्या कोई अगला प्रश्न पत्र प्रश्न दिया है? देखो ये दिया गया है, विराम चिन्हों का प्रयोग क्यों किया जाता है। ये प्रश्न फिर से रिपीट हुआ है, पहले भी हम इसकी बात कर चुके हैं कि किसी भी वाक्य में विराम के लिए या किसी भी वाक्य में हम कह सकते हैं कि उसके स्वभाव को स्पष्ट करने के लिए, विशिष्ट स्वभाव के लिए उसका प्रयोग होता है। मैं आपको ये बता चुका हूं, ठीक है। एक बार फिर से देख लेते हैं। देखिए ये मैंने आपको बता दिया था, वे चिन्ह जिसका प्रयोग किसी वाक्य में ठहराव एवं उस वाक्य के विशेष स्वभाव को दर्शाने के लिए किया जाता है। उदाहरण हमने लिख दिया, ये हो गया, वही का वही बिल्कुल रिपीट करके उन्होंने पूछा है, कुछ भी चेंज नहीं किया। चलिए और देखते हैं, कुछ और प्रश्न देखने को मिलेंगे। यहां पर तो कोई प्रश्न नहीं है, आगे देखते हैं। ये बेटा यहां पर ये लिखा हुआ है कि लाघव चिन्ह को अंकित करते हुए दो उदाहरण लिखिए। लाघव चिन्ह को अंकित करते हुए दो उदाहरण लिखिए। क्या हम लाघव चिन्ह की बात कर चुके हैं? तो मैं कहूंगा कि हाँ, हम लाघव चिन्ह की बात कर चुके हैं। यह देखिएगा प्रश्न अभी हमने लिखा था, तो उन्होंने लेकिन ये नहीं पूछा है कि लाघव चिन्ह किसे कहते हैं। तो लाघव चिन्ह किसे कहते हैं, यदि ये नहीं लिखेंगे तो चलेगा, लेकिन दो उदाहरण पूछे हैं बेटा, तो दो उदाहरण में आप क्या लिख देंगे तो मैं बता देता हूं। एक तो आप कोई भी उठा लीजिए, आ, लाघव चिन्ह के दो उदाहरण निम्नलिखित हैं, ठीक है, जिसमें सबसे पहले आप यहाँ पर लिख दीजिएगा कि जैसे निम्नलिखित, पहले निम्नलिखित लिख दीजिए, उसके बाद आप लगा दीजिए जो है वो कॉलन, और फिर यहाँ पर लिख दीजिएगा निम्न और लिखित। इसके बारे में थोड़ा सा बता भी दीजिएगा कि इन शब्दों को या निम्नलिखित शब्द को, निम्नलिखित शब्द को लघु रूप देने के लिए, देने के लिए नी मैं, नी को आप सिंगल इन्वर्टेड कॉमा से बंद कर सकते हैं, नी में एवं ली में लाघव चिन्ह का प्रयोग किया गया। एक आध कोई एग्जाम्पल और देख लो, दूसरा भी लिख दो, वैसे मध्य प्रदेश लिख चुके थे, एक आध और देख लो। जैसे कृपया पृष्ठ उलटिए, ठीक है, तो क्री प क्री प्री उ, ठीक है, इसमें भी आप ऐसे लिख देंगे निम्नलिखित कृपया पृष्ठ उलटिए शब्द को लघु रूप देने के लिए क्री एवं प्री एवं उ में लाघव चिन्ह का प्रयोग हुआ है। इस तरीके से दे दीजिए, बहुत ही आसान चीजें हैं, ठीक है। और देखते हैं कोई प्रश्न है क्या, तो अब यहाँ पर कोई प्रश्न नहीं। हमने लगभग देखे कि कम से कम दो प्रश्न आपके आ, प्रश्न पत्र में आए हैं और ज्यादा से ज्यादा तीन आए हैं। अब मुझे लगता है कि तीन से भी ज्यादा, कम से कम चार या पाँच प्रश्न जो है वो आपके इनसे पूछे जाएँगे, क्योंकि इन्हें अलग प्रश्न कम से कम दस प्रश्न आने वाले हैं जिस उससे या जिस फॉर्मेट में, उसमें संधि, समास और केवल विराम चिन्ह है। तो आप समझिए कम से कम चार या पाँच प्रश्न यहाँ पर आने वाले हैं। तो दोस्तों, तो हमने क्लास में मैंने जैसा कि कहा था आपसे कि हम इन, इस लेक्चर को खत्म करने के बाद हम इनके विगत प्रश्न पत्रों को हल करके देखेंगे विराम चिन्ह कहां कहां और कैसे कैसे बैठा हुआ है। आशा करता हूं आपको ये वीडियो जो है वो पसंद आया होगा, चीजों को आपने अच्छी तरीके से समझा होगा कि किस तरीके से हमें लिखना है और उनके उदाहरण कैसे देना है या उन्हें अंकित कैसे करना है। तो मिलेंगे अगले वीडियो में और कुछ प्रश्न पत्रों को लेकर। जैसे कि मैंने पहले ही कहा था कि हम प्रश्न पत्रों को देखेंगे, तो हम प्रश्न पत्रों को जो है वो आगे भी देखते रहेंगे। अभी वर्णमाला का नहीं हुआ है, उसका भी मैं एक लेक्चर, एक वीडियो लेकर आऊँगा, संधि और समास का भी एक वीडियो लेकर आऊँगा। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, भारत माता की जय।